Namaskar doso, कक्षा दसवीं गणित प्रश्नावली वास्तविक संख्याएं 1.1 का आज हम पहला मैंने कर दिया, दूसरा क्वेश्चन कर लिया, तीसरा भी कर लिया है। तो आज का क्वेश्चन है हमारा चौथा क्वेश्चन। तो हम पूर्ण विधि के साथ इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अगर आपने पहला ये क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं पूर्ण विधि के साथ। यूक्लिड विभाजन प्रमेय का प्रयोग करके दर्शाए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक m के लिए m तीन एम यहाँ तीन एम प्लस एक के रूप में को होता है। तो आपको संकेत के साथ दिया हुआ है। यह मान लीजिए कि x कोई धनात्मक पूर्णांक है, तब यह तीन क्यू, तीन क्यू प्लस एक या तीन क्यू प्लस दो के रूप में लिखा जा सकता है। इनमें से प्रत्येक का वर्ग कीजिए और दर्शाए कि इन वर्ग को तीन एम यहाँ तीन एम प्लस एक के रूप में लिखा जा सकता है। तो इनको हम विधि के साथ करते हैं हल क्वेश्चन को। और ये होगा यूक्लिड विभाजन प्रमेय विभाजन के साथ आपने देखा ही होगा। इसके पहला, दूसरा, तीसरा क्वेश्चन नहीं देखा तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। तो हम वीडियो शुरू करते हैं। माना हम मानते हैं कि कोई धनात्मक कोई धनात्मक पूर्णांक है, हमारे को निकालना है तो हम लिखते हैं धनात्मक पूर्णांक है। तो ये किस विधि के द्वारा होगा? यूक्लिड विभाजन। यूक्लिड विभाजन लिखा हुआ है क्वेश्चन के अंदर, आप पढ़ सकते हैं यूक्लिड विभाजन प्रेमिका प्रमेय का। तो आपको पता है भाजक को क्यू बी बोलते हैं, भाज्य को ए और भागफल को क्यू और जो शेष फल होता है उसको आर से दर्शाते हैं। तो हम सबसे पहले तो लिखेंगे ए, ए लिखेंगे यानी बराबर तीन ए प्लस आर. अब हमने भाग नहीं दिया है तो हमने सीधा लिखा है। अब हम आपको शरण के साथ बताते हैं। फर्स्ट शरण आर बराबर जीरो हो यानी शेषफल जीरो हो, तब जाके ये पूर्ण रूप के अंदर क्वेश्चन होगा। तो अब हम देखते हैं, जैसे हम मैंने लिखा ए बराबर तीन क्यू प्लस आर, ए बराबर तीन क्यू, तीन क्यू और प्लस आर, यानी ए बराबर तीन क्यू प्लस ज़ीरो, क्या आना चाहिए? ज़ीरो। तो हम देखते हैं ए बराबर तीन क्यू, तीन क्यू ये लिखे हुए हैं ना, तीन क्यू प्लस तीन क्यू यहाँ हो गए। अब हम इसको क्या करेंगे, ए बराबर कोष्टक तीन क्यू, अब इन्हीं को हम स्कोर के रूप में लिखेंगे। तो हम मैंने स्कोर लगा दिया है दो, इनके के ऊपर भी स्कोर लग जाएगा। तो हमने ये स्कोर लगाया है तो इसके ऊपर की भी ऊपर स्कोर लगा हुआ है। तो हम ये दो के स्कोर एन ए बराबर दो स्कोर लगा हुआ है दो, तो ये तो सेम वापस यही खुलेगा। और तीन क्यू कोष्टक के अंदर ऊपर स्कोर लगा तो तीन को खोलने पर नौ आते हैं, तीन गुणे तीन करते हैं नौ क्यू स्कोर। अब इस प्रकार हो गए हैं। अब इनको हम वापस लिखते हैं जैसे ए स्कोर बराबर, अब इन तीन को किस प्रकार से खुला था तो तीन गुणे तीन क्यू स्कोर, जहां m बराबर तीन क्यू स्कोर एक पूर्णांक है, ये क्या है? पूर्णांक है। तो अब हम क्या करते हैं, जो इसका मान क्वेश्चन के अंदर हम तीन को m माना मानेंगे। क्या मानेंगे? M। इसको आपको लिखना नहीं है बट्टों के अंदर, इसके मैं आपके बता रहा कि ये इसको हम क्या मानेंगे? M, क्योंकि ये लिखा हुआ है तीन एम या यानी तीन मान सकते हैं, और यहाँ पर भी लिखा हुआ है। तो अब हम ये लिखने के बाद में वापस लिखते हैं यहाँ तीन एम ये लिख दिया, और हम अब लिख रहे हैं सेकंड चरण। हमने फर्स्ट चरण पर पूरा किया है, अब सेकंड, जब आर बराबर एक हो, जब हम यानी आर बराबर एक हो ये हमने लिखा है, तो इसके अंदर हम जब लिखते हैं ए बराबर तीन क्यू प्लस आर, ये लिखने के बाद में अब हम इनको इस, इसके ए को भी हम स्कोर के अंदर यानी ए कोष्टक स्कोर, उसके बाद में ये लिखा है तीन क्यू प्लस तीन क्यू प्लस बराबर एक, एक लिखेंगे। अब हम इनको किस प्रकार से करते हैं यहाँ आपको मैं बताता हूँ। ये तीन क्यू प्लस ये क्यू है एक, तीन क्यू प्लस एक, तीन क्यू प्लस तीन क्यू। अब इनको हम लिखते हैं, जैसे हमने लिखा तो अब इनको लिखेंगे नौ क्यू, नौ लिखेंगे नौ क्यू प्लस ये कितने होंगे? से क्यू प्लस एक, ये से है से क्यू प्लस एक। तो हम हम यहाँ इस तरफ़ लिखेंगे ए स्क्वायर बराबर नौ क्यू नौ क्यू स्क्वायर प्लस से क्यू प्लस एक, ये हमने लिखा। तो अब हम यहाँ वापस लिखेंगे किस प्रकार से खुला था तीन, यानी तीन क्यू स्क्वायर प्लस दो क्यू यानी प्लस एक। जैसे हम लिखते हैं भाई जहाँ m बराबर तीन क्यू स्क्वायर प्लस दो क्यू स्क्वायर एक पूर्णांक है, एक पूर्णांक है, ये हमने लिखा है। तो अब हम देखते हैं, ये हम दूसरा चरण क्लियर किया, अब है तीसरा चरण। तीसरा चरण के अंदर अब हमने ये लिखा है तो हम लिखेंगे तीन एम प्लस एक, तीन एम प्लस एक। अब हम लिखते हैं इसको जैसे जब हम यानी आर बराबर दो हो, ये लिखते हैं, यानी ए बराबर तीन क्यू प्लस आर. तो अब देखते हैं, जैसे लिख दिया मैंने दो तीन क्यू प्लस, तो अब हम इनको क्या कर देंगे, इसी को करेंगे स्क्वायर करेंगे, और स्क्वायर करने के बाद में हमने ये लिखा है। उसके बाद में मैं आपको जैसे यहाँ करके दिखाता हूँ, तीन क्यू प्लस दो, तीन क्यू प्लस दो, तो इनको तीन क्यू प्लस स्क्वायर के अंदर से क्यू स्क्वायर, यहाँ पे स्क्वायर नहीं लगेगा, स्क्वायर के अंदर नहीं लिखा है तीन। अब वापस लिखेंगे तीन क्यू स्क्वायर प्लस से क्यू और प्लस ये हो जाएँगे इसके साथ में चार। तो हम इनको वापस लिखेंगे नौ क्यू स्क्वायर प्लस छः छः कितने होते हैं बारह क्यू प्लस चार, ये लिख दिया हमने।
तो अब हम लिखेंगे ए स्क्वायर बराबर नौ क्यू स्क्वायर प्लस बारह, अभी आए वो क्यू प्लस फोर यानी चार। अब हम लिखते हैं ए स्क्वायर बराबर तीन क्यू स्क्वायर प्लस चार क्यू प्लस एक। जैसे अब हम मानेंगे जहाँ m बराबर तीन क्यू स्क्वायर प्लस चार क्यू प्लस एक, ये मानेंगे तो बराबर आएगा तीन एम प्लस एक। तो अब हम यहाँ लिख सकते हैं अतः किसी धनात्मक किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग वर्ग पूर्णांक m के लिए तीन एम बराबर तीन एम प्लस के रूप में का होता है। तो आपका ये राइट आंसर होगा। तो आपने ये अतः लिख के दर्शाना होगा। तो हमारा ये क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। अगर आपने इस प्रश्नावली के तीन पहले क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं अगले प्रश्नावली के साथ।